एजेंसी डाटा ऑपरेटर द्वारा एक्सपेंडिचर क्रिएट करने के बाद एजेंसी डाटा अप्रूवर द्वारा एक्सपेंडिचर को अप्रूव करते हुए PPA यानी कि प्रिंट पेमेंट एडवाइस कैसे तैयार किया जाएगा का पूरा प्रोसेस हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप सभी से निवेदन है कि पूरा प्रोसेस समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। देखिए, एजेंसी डाटा ऑपरेटर जो विद्यालय के सहायक अध्यापक या शिक्षा मित्र होते हैं, जब वो एक्सपेंडिचर को फाइनली सबमिट करते हैं तो कुछ इस तरह का पेज दिखाई देता है और यहाँ पर लिखा हुआ आता है कि सक्सेसफुली सेव्ड फॉर सबमिटेड। तो अब इस स्टेप के बाद एजेंसी डाटा अप्रूवर जो विद्यालय के प्रधानाध्यापक होते हैं उनकी आईडी से लॉगिन करना होता है और इस एक्सपेंडिचर को अप्रूव करते हुए PPA जनरेट करना होता है। तो इसके लिए आपको विद्यालय के जो एजेंसी डाटा अप्रूवर हैं यानी कि जो विद्यालय के प्रधानाध्यापक हैं उनकी लॉगिन आईडी से लॉगिन करना होगा। तो आप अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउजर के सर्च बार में टाइप कर दीजिए P F M S dot N I C dot in या आप पी एफ एम एस भी टाइप कर सकते हैं और ये टाइप करके आप सर्च कर दीजिए। जैसे आपने सर्च किया पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम यानी कि पी एफ एम एस का जो लॉगिन पेज होगा वो आपको दिखाई देगा। स्क्रीन को आपको थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर लॉगिन के लिए एजेंसी डाटा अप्रूवर जो आपके विद्यालय के प्रधानाध्यापक हैं उनका यूज़र नेम पासवर्ड आप एंटर करके लॉगिन कर दीजिए। एजेंसी डाटा अप्रूवर की लॉगिन आईडी से आप सक्सेसफुली लॉगिन हो चुके हैं। बाएं साइड आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन एक्सपेंडिचर्स का दिखेगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप स्क्रीन को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करिएगा। अब यहाँ पर पहला ऑप्शन आपको मैनेज का दिखेगा, आपको मैनेज पे क्लिक करना है। जैसे आपने मैनेज पे क्लिक किया, मैनेज एक्सपेंडिचर्स का जो पेज है वो आपके सामने होगा। सबसे पहले आपको स्कीम को सेलेक्ट करना होगा, तो स्कीम के सामने जो सेलेक्ट का ऑप्शन है आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन मिलेगा आपको UP one one three Samagra Shiksha elementary education three six six seven UP, आपको इसको सेलेक्ट करना होगा। जैसे आपने सेलेक्ट किया थोड़ा प्रोसेसिंग होगा। अब आपका जो बैंक अकाउंट है यानी कि जो आपका एसएमसी अकाउंट है वो अकाउंट नंबर यहाँ पर शो होगा। प्रोजेक्ट में आपको कुछ नहीं करना है, सैंक्शन नंबर में आपको कोई नंबर फिल नहीं करना है। स्टेटस में आपको जहाँ पर ऑल लिखा है यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सबमिटेड, आपको सबमिटेड को सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपको नीचे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे आपने सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, आपने जितने भी एक्सपेंडिचर बनाए होंगे उनकी लिस्ट यहाँ पर आपको शो होने लगेगी। हमने केवल एक ही एक्सपेंडिचर अप्रूव के लिए भेजा हुआ है, तो इसलिए हमें केवल एक ही एक्सपेंडिचर यहाँ पर शो हो रहा है। अब आपको सबसे पहले letter oblique office order number में जो आपको ब्लू कलर से हाईलाइटेड ऑफिस ऑर्डर नंबर दिख रहा है एक्सपेंडिचर का, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। इसके बाद एक्सपेंडिचर की जो डिटेल है वो आपको शो होने लगेगी। आप एक बार फिर से इसे चेक कर लीजिएगा। आपको सबसे लास्ट में आना है। आपने जिस वेंडर के लिए ये एक्सपेंडिचर बनाया है उस वेंडर का नाम आपको यहाँ पर शो होगा और जो अमाउंट आपने एक्सपेंडिचर में भरा है वो अमाउंट आपको यहाँ पर शो होने लगेगा। अब आपको यहाँ पर अप्रूव ऑब्लिक रिजेक्ट का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपको इस एक्सपेंडिचर को अप्रूव करना है तो भी आपको इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है और अगर आपको रिजेक्ट करना है तो भी आपको इसी ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर अप्रूव ऑब्लिक रिजेक्ट पे क्लिक करते हैं।
अब आपके सामने रिमार्क्स का एक पेज आएगा, यहाँ पर लिखा है कि प्लीज़ इंटर रिमार्क। तो देखिए अगर आप इसे अप्रूव करना चाहते हैं तो रिमार्क में आपको यहाँ पर अप्रूव्ड लिखना होगा। और अगर आप इस एक्सपेंडिचर को रिजेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर रॉन्ग एंट्री लिखकर आप यहाँ रिजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। फिलहाल हमें इसे अप्रूव करना है तो हमने यहाँ पर अप्रूव्ड लिख दिया और यहाँ पर अप्रूव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक मैसेज आएगा, this PPA can be processed either through internet banking oblique mobile banking oblique through branch. तो आपको यहाँ ओके पे क्लिक करना होगा। जैसे आपने ओके पे क्लिक किया, रेड कलर से एक मैसेज यहाँ पर हाईलाइट होता हुआ दिखेगा, सक्सेसफुली सेव्ड फॉर अप्रूव्ड, यानी कि ये जो एक्सपेंडिचर है वो एजेंसी डाटा अप्रूवर जो विद्यालय के प्रधानाध्यापक हैं उनके द्वारा अप्रूव कर दिया गया है। और यहाँ पर आपको PPA की एक्सपायरी डेट भी दिखाई देगी। देखिए जिस डेट को आपने ये एक्सपेंडिचर अप्रूव किया है उससे 10 दिन तक ये वैलिड रहता है, यानी कि 10 दिन तक आपको ब्रांच में इस PPA को सबमिट करना होता है। अगर उसके बाद आप करेंगे तो ये जो एक्सपेंडिचर है या ये जो PPA है वो एक्सपायर हो जाएगा। यहाँ पर लिखा है कि प्रिंट पेमेंट एडवाइस, कि अगर आप प्रिंट पेमेंट एडवाइस को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको प्रिंट पेमेंट एडवाइस पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर एक मैसेज आएगा कि PPA is valid up to ten days from date of approval, यानी कि ये जो PPA है वो डेट ऑफ अप्रूवल से 10 डेज तक वैलिड रहेगा। और देखिए आज हमने ये PPA जनरेट किया है तो ये बता रहा है कि 5 जनवरी 2023 तक ये जो PPA है वो वैलिड होगा, यानी कि आज की डेट से 10 दिन तक आपको ओके पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर एक पॉपअप मैसेज आएगा, ये ब्लॉक है, आपको ऑलवेज शो पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आप प्रिंट पेमेंट एडवाइस पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का प्रिपेयरिंग प्रीव्यू का पेज दिखेगा, यानी कि जो आपका PPA है उसका प्रीव्यू आपको यहाँ पर शो होने वाला है। जैसे आपने प्रिंट पेमेंट एडवाइस वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, जो प्रिंट पेमेंट एडवाइस है वो आपको स्क्रीन पे शो होने लगेगी। यहाँ पर आपको एक सजेशन है कि अगर गूगल क्रोम ब्राउज़र पर ये प्रिंट पेमेंट एडवाइस आपको शो न हो तो आप ओपेरा मिनी ब्राउज़र यूज़ कर लीजिएगा, उस पर आपको ये शो होने लगेगी। उसके बाद आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और किसी कंप्यूटर सेंटर पर जाकर इसका प्रिंट निकलवा लीजिए। आप दो प्रति में इसका प्रिंट निकलवा लीजिएगा। यहाँ पर जो विद्यालय के प्रधानाध्यापक हैं वो अपना नाम लिखेंगे, अपना पद लिखेंगे, अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे, यहाँ पर सिग्नेचर करके और स्टाम्प लगा लेंगे। इसी तरह से जो एसएमसी के अध्यक्ष हैं उनका नाम, उनका डेजिग्नेशन, उनका मोबाइल नंबर यहाँ पर लिखा जाएगा, उनका स्टाम्प लगेगा और यहाँ पर वो जहाँ पर साइन बाय ऑथराइज सिग्नेटरी लिखा हुआ है यहाँ पर वो साइन कर देंगे। ठीक इसी तरह का साइन विद्यालय के प्रधानाध्यापक द्वारा इस जगह पे और एसएमसी के अध्यक्ष द्वारा इस जगह पे किया जाएगा। ये दो प्रति बैंक में लेके जाना है, एक प्रति बैंक में जमा हो जाएगी और दूसरे प्रति पर आपको रिसीविंग मिल जाएगी। उसके बाद बैंक द्वारा PPA को प्रोसेस किया जाएगा और जो वेंडर होगा उसके खाते में पैसा चला जाएगा। जो एक प्रति आप रिसीविंग के तौर पे ले आएंगे वो अपने विद्यालय में आप अपने अभिलेख में उसे सुरक्षित कर लीजिएगा। तो हम आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से एजेंसी डाटा अप्रूवर यानी कि विद्यालय के प्रधानाध्यापक द्वारा एक्सपेंडिचर को कैसे अप्रूव किया जाएगा और PPA कैसे जनरेट किया जाएगा का पूरा प्रोसेस आपको अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और इंपॉर्टेंट वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो आपको प्रॉपरली मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।